फ्रीज फ्लोट और स्लाइड का, इसको ध्यान से समझाऊंगा क्योंकि मैं पिछले 23 सालों से बच्चों को फिजिक्स पढ़ाता हूं और गाइड करता हूं एडमिशंस के लिए, इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजेस के लिए। सबसे ज़्यादा गलती पेरेंट्स और बच्चे जो कर रहे हैं वो इसी में करते हैं। एक कॉमन मिस्टेक्स में से एक है कि हम अपना स्टेट कोटे को ध्यान से फिल नहीं करते। सबसे ज्यादा गलतियां अगर कोई करता है और बाद तक अगर रिग्रेट करता है तो इसी पॉइंट पे रिग्रेट करता है। पहली दो तीन राउंड में क्या होगा, हल्के हल्के कट ऑफ गिरेगी, लास्ट के दो राउंड में या तीन राउंड में ड्रास्टिक कट ऑफ जो है वो गिरती है। हेलो बच्चों, this is Saurabh from physics Wallah. और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि एक तरफ नीट की कंट्रोवर्सी चल रही है, दूसरी तरफ इंजीनियरिंग के बच्चों के रिजल्ट्स आ चुके हैं, मेंस के और एडवांस के, और काउंसलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। हमारे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि हम लोग आपको गाइड करें इस जोसा के काउंसलिंग प्रोसेस के थ्रू और उसके बारे में आपसे इंटरैक्ट भी करें। तो आज हम इस वीडियो के में आपके लिए जोसा का काउंसलिंग प्रोसेस को समझाने के लिए आए हैं और आपकी फर्दर हेल्प भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं एक बार समझना जोसा का काउंसलिंग प्रोसेस और क्या-क्या हमें इसमें ध्यान रखना है, क्या-क्या चीजें हैं, क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिस पर हमको ध्यान देना है। तो सबसे पहली बात है कि जो जोसा है, जोसा का मतलब क्या होता है, जॉइंट सीट अलॉटमेंट अथॉरिटी। ठीक है, तो ये जो मेंस और एडवांस के आपके एग्जाम हुए हैं उसमें जितने भी कॉलेजेस आपको चूज करने हैं उसके लिए ये एक अथॉरिटी है जो एक कॉमन काउंसलिंग प्लेटफॉर्म जो है बच्चों को देती है। ये काफी साल से चलता आ रहा है, इससे बहुत पहले अलग-अलग हुआ करता था, बट अब सारा कंसोलिडेटेड करके होता है। तो इसके थ्रू आपको कहां-कहां एडमिशन मिल सकता है तो देखेंगे तो आपको पास 23 IITs हैं, आपके पास 31 NITs हैं, आपके पास 26 ट्रिपल ITs हैं, आपके पास 40 GFTIs हैं और IIEST Jabalpur West Bengal का एक कॉलेज है। तो इतने कॉलेजेस में आप, इसके अलावा भी आप बहुत सारे जो प्राइवेट कॉलेजेस वगैरह हैं उसको देख सकते हैं, बट यहां पर जो मेन हम लोग बात करेंगे इन कॉलेजेस की बात करेंगे जो आपको जोसा के थ्रू एडमिशन दिलाने में हेल्प करती है। GFTI का मतलब होता है गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट, इसको कई बार CFTI भी कहते हैं कि सेंटर फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स। तो अप्रॉक्सीमेटली अभी हम देखें अगर तो जो IITs में है, अगर हम एक बॉल पार्क फिगर ले लें तो अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं कि 17,000 सीट्स यहां पर हैं हमारे पास। बॉल पार्क फिगर में अगर हम कहें तो कह सकते हैं 23,000 सीट्स यहां पर हैं हमारे पास। करीब करीब अगर हम NIT की बात करें तो एक नंबर लें तो हम सेवन थाउजेंड का ले सकते हैं या सेवन पॉइंट फाइव थाउजेंड का ले सकते हैं, ठीक है। जीएफटीआई की बात करें तो अनदर जो है एट पॉइंट फाइव थाउजेंड की बात हम यहां पर कर सकते हैं और इसमें भी करीब हम सिर्फ एक हज़ार सीटों की बात यहां पर भी कर सकते हैं एक बॉल पार्क फिगर के तौर पे। तो अगर हम देखें तो करीब हमें fifty six, fifty seven thousand seats की विजिबिलिटी इस काउंसलिंग प्रोसेस के थ्रू दिखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये तो आप सब लोग शायद जानते हैं। अब देखते हैं क्या एलिजिबिलिटी है। एलिजिबिलिटी जो है 75% मार्क्स आपके या तो बोर्ड के एग्जाम में हो या आप बोर्ड में टॉप 20 परसेंटाइल में आते हो। ये जो लिस्ट है कि कौन से बोर्ड की कितनी टॉप 20 परसेंटाइल है, ये लिस्ट जो है ये जोसा की वेबसाइट पर अवेलेबल है। ये लिस्ट जो है, जैसे ही आप जोसा की वेबसाइट खोल रहे होंगे आपको सामने ही दिख रहा है टैब जहां पर लिखा हुआ है कि टॉप 20 परसेंटाइल वाला एक है, जिसको आप क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ खुलती है। उस पीडीएफ के अंदर सारे बोर्ड्स की आपको टॉप 20 परसेंटाइल की जो लिस्ट है वहां पर देखने को मिल जाती है। या अगर आप रिजर्व कैटेगरी के थ्रू आ रहे हैं जिसमें एस सी, एस टी या पीडब्ल्यूडी की कैटेगरी में आप आते हैं तो ये रिलैक्सेशन है यहाँ पर 10% का, तो 65% आपके मार्क्स क्लास ट्वेल्थ के अंदर होने चाहिए। अब <clears throat> अगर आपने मेंस और एडवांस दोनों को क्वालिफाई कर लिया है, अगर आपने मेंस और एडवांस दोनों को क्वालिफाई कर लिया है तो आप सब आईआईटीज में भी अप्लाई कर सकते हैं, ट्रिपल आईटीज में भी अप्लाई कर सकते हैं, एनआईटीज में भी अप्लाई कर सकते हैं और जीएफटीआई, सीएफटीआई जिसको कहते हैं उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका JEE ADVANCED क्वालिफाई नहीं हुआ है, खाली मेंस क्वालिफाई हुआ है और वो जोसा का फॉर्म भर रहे हैं, तो वो लोग आईआईटी को छोड़ के बाकी सारे में अप्लाई कर सकते हैं, यानी एनआईटीज में अप्लाई कर सकते हैं, ट्रिपल आईटीज में कर सकते हैं और जीएफटीआई में कर सकते हैं। यानी जो मैंने 56,000 सीट्स आपको दिखाई थी, 57,000 सीट्स जो आपको अभी दिखाई थी, उसमें से 17,000 सीट माइनस हो जाती हैं, यानी 40,000 सीटों के दावेदार आप अभी भी रहते हो। ठीक है, आइए आगे बात करते हैं इसी पर कि क्या से प्रोसीजर है पूरे जोसा का। तो आप देखिए, ये एक फ्लो चार्ट के थ्रू आप देख सकते हैं कि कैसा प्रोसीजर जोसा का बन रहा है। सबसे पहले आपको जोसा की, मैं एक स्टेप आपको बता दूंगा, ठीक है, शॉर्ट में, और जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है उसमें फ्रीज फ्लोट और स्लाइड का, इसको ध्यान से समझाऊंगा क्योंकि मैं पिछले 23 सालों से बच्चों को फिजिक्स पढ़ाता हूं और गाइड करता हूं एडमिशंस के लिए, इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजेस के लिए। सबसे ज़्यादा गलती पेरेंट्स और बच्चे जो कर रहे हैं वो इसी में करते हैं कि जहां पर फ्रीज फ्लोट स्लाइड वाला जो कॉन्सेप्ट होता है इसमें कंफ्यूजन हो जाती है, गलत जगह पे लॉक कर देते हैं और जो सीट मिल सकती थी अच्छी वो नहीं मिलती है, कई बार जल्दबाजी कर देते हैं। तो ये सारी बातें अभी हम करने जा रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले क्या करना है कि जोसा की वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आपको मेंस के एडवांस के क्रेडेंशियल्स की रिक्वायरमेंट है, स्कोर कार्ड की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और कुछ आपको नहीं चाहिए।
उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। चॉइस फिलिंग बहुत होती है, चॉइस फिलिंग, ठीक है। हंड्रेड चॉइस तक मैं नॉर्मली कहता हूं कि हंड्रेड चॉइस तक आप अच्छे से भर दीजिए। उसके बाद एक मॉक अलॉटमेंट होता है। तो जैसे सभी लोग आप जानते हैं कि दस तारीख से खुल गया था ये, और अब सैटरडे सत्रह तारीख को फर्स्ट मॉक अलॉटमेंट होगा और उन्नीस तारीख को सेकंड मॉक अलॉटमेंट होगा। तो ये मॉक अलॉटमेंट हो जाएगा। जैसे ही मॉक अलॉटमेंट होता है आपके पास फ्रीज, फ्लोट, स्लाइड का ऑप्शन आएगा। इसको मैं समझा रहा हूं अभी। इसको बहुत सबसे ज्यादा एनर्जी, सबसे ज्यादा काम यहीं पे करना है, क्योंकि बाकी सारा काम तो कोई भी कर लेता है, ठीक है। उसके लिए ना ये वीडियो है और ना किसी की गाइडेंस की जरूरत होती है बहुत ज्यादा। उसके बाद आपको एक सीट अलॉट हो जाएगी। अगर आपको सीट पसंद आ जाती है, आपका जो लास्ट ईयर की स्टैटिस्टिक्स हैं वही आप देखेंगे जोसा की वेबसाइट के अंदर ओपनिंग रैंक और क्लोजिंग रैंक की एक लिस्ट है, उस लिस्ट को भी देख सकते हो आप। अपनी रैंक के अनुसार वहां पे देख सकते हो कि क्या क्या आपको मिल सकता है, उस पर भी हम अभी बात करेंगे, ठीक है। अगर आपके मनपसंद सीट आपको मिल जाती है या जिससे आप सेटिस्फाई हो जाते हो वो सीट आपको मिल जाती है, तो आप क्या करते हो, चॉइस को लॉक कर देते हो। चॉइस को लॉक कर देते हो। लॉक करने के बाद डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे, आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात आएगी और फाइनल फीस सबमिशन होके आपका एडमिशन जो है वो कंफर्म हो जाता है। तो ये फ्लो चार्ट देख लीजिए कि किस तरीके से काम करना है, रजिस्टर करना है, चॉइस फिलिंग करनी है, मॉक अलॉटमेंट होगा। मॉक अलॉटमेंट के बाद आपके पास फ्रीज फ्लोट स्लाइड का ऑप्शन आएगा, उसमें आप अभी मैं समझाऊंगा कैसे इसको करना है। फ्रीज फ्लोट स्लाइड को सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। अगर आप सेटिस्फाइड हैं लॉक कर दीजिए। लॉक करने के बाद डॉक्यूमेंट अपलोड वेरीफाई कर लीजिए, करवा दीजिए, और उसके बाद फाइनल फीस सबमिशन होने के बाद आपका एडमिशन उस कॉलेज के अंदर कंफर्म हो जाता है, ठीक है। चलिए आइए और आगे बात करते हैं कैसे कैसे एक एक करके चलते हैं। सबसे पहले जैसा मैंने कहा क्या करना है, आपको विजिट करना है www.josa.nic.in पर, ठीक है। आप सभी लोगों ने अभी तक विजिट कर ही लिया होगा, मुझे नहीं लगता कोई ऐसा होगा जिसने विजिट नहीं किया होगा अभी तक, रिजल्ट से पहले ही विजिट कर लिया होगा। और उसके अंदर आपको अपना जेईई मेन एप्लीकेशन नंबर डालना है लॉगिन करने के लिए, ठीक है। आप लॉगिन कर लेंगे। अब बहुत इंपॉर्टेंट, अब देखिए अब जितनी बातें हम करेंगे वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसलिए वीडियो के में अंत तक बने रहिए और इन सारी चीजों को जरूर ध्यान से देखिए। मैं आपकी हेल्प भी कैसे करूंगा आगे वो भी बात मैं अभी करने आपसे जा रहा हूं। स्टेट कोटा जब आप यूज करते हैं, ठीक है, स्टेट कोटा अगर आपको यूज करना है, जैसे सपोज करिए कोई यूपी को बिलोंग करता है, यूपी का स्टेट डालना चाहता है, कोई किसी और स्टेट को बिलोंग करता है, पंजाब को करता है, उत्तराखंड को करता है, वेस्ट बंगाल को करता है, कहीं भी करता है, वो अपना स्टेट फिल करेगा। तभी आपको स्टेट की जो एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया है या जो फैसिलिटी है वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये भी एक कॉमन मिस्टेक्स में से एक है कि हम अपना स्टेट कोटे को ध्यान से फिल नहीं करते हैं, ठीक है। तो बहुत ध्यान से स्टेट कोटा, स्टेट की एलिजिबिलिटी को फिल करना है अपना, ठीक है, और उसके बाद आगे बढ़ना है, ठीक है। फिर चॉइस फिलिंग करनी है।
ठीक है। अब आप दो काम जैसे सही करोगे, कौन कौन से दो काम? काम number one JEE main application number, और काम नंबर टू कौन सा, अपना सही स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी, यहां लिख देता हूं मैं टू, काम नंबर टू सही स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी। जैसे ही आप ये करोगे आपको ऑटोमेटिकली स्क्रीन जो है वो ऑप्शंस दिखाएगी जिसके लिए आप एलिजिबल हो। ठीक है, आपको वही ऑप्शन दिखाएगी जिसके लिए आप एलिजिबल हो। एक एग्जांपल लेके आपको समझाता हूं। जैसे सपोज करिए कि आप यूपी के रहने वाले हैं और आपने अपना स्टेट एलिजिबिलिटी यूपी का कोटा डाला है, तो यूपी के जो स्टेट एंट्रेंस के, जो स्टेट के कॉलेजेस होंगे जो इस एग्जाम के थ्रू एलिजिबल होंगे वो आपको दिख जाएंगे। दूसरा कोई स्टेट अगर अलाउ कर रहा होगा तो दिखेगा, अगर कोई दूसरा स्टेट अलाउ नहीं कर रहा होगा तो उस स्टेट के कॉलेजेस आपको नहीं दिखेंगे। तो बेसिकली आपका कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। और अगर ये आप गलत करेंगे तो वो सारे कॉलेजेस भी आपको दिखेंगे और आप उसके लिए एलिजिबल भी नहीं होंगे। तो इसलिए बहुत ध्यान से हमें ये वाली चीज यहां पर करनी है। ठीक है, आप ये दो काम कर दोगे तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली आपको वही चॉइसेस दिखाएगा जिसके लिए आप एलिजिबल होगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या है कि जो मैंने कहा आपसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड। ठीक है, तो एक्स पे बात करते हैं कि फ्रीज क्या है, फ्लोट क्या है, स्लाइड क्या है, क्या प्रिकॉशन लेने हैं, किस तरीके से काम करना है। इसके अलावा भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, जैसे मेरे को एक्स कॉलेज में कंप्यूटर साइंस मिल रही है और वाई कॉलेज में इलेक्ट्रॉनिक्स मिल रही है, बट वाई कॉलेज मेरा एक्स कॉलेज से बेटर है। जैसे सपोज करिए एग्जांपल के तौर पे किसी बच्चे को आईआईटी दिल्ली में कंप्यूटर साइंस मिल रही है और आईआईटी बॉम्बे में इलेक्ट्रॉनिक्स मिल रही है, तो क्या लेना चाहिए? ऐसे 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 कंफ्यूजन होते हैं। या ये तो फिर भी बहुत छोटा कंफ्यूजन है, बड़ा कंफ्यूजन कैसे होता है? आईआईटी दिल्ली में टेक्सटाइल मिल रही है और किसी अच्छे एनआईटी में कंप्यूटर साइंस मिल रही है, तो अब हम क्या लें? ठीक है, इसकी हेल्प के लिए भी मैंने आपके लिए प्रोसेस बनाया है, अभी बताता हूं, थोड़ी देर इसके साथ बने रहिए। ठीक है, फ्रीज, सबसे पहले बात करने जा रहे हैं फ्रीज की। ठीक है, फ्रीज का क्या मतलब है? फ्रीज जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि अब हमें कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, हम सेटिस्फाई हो गए हैं। यानी क्या मतलब है कि मेरे को कॉलेज भी पसंद आ गया है और मुझे ब्रांच भी पसंद आ गई है। जो मेरा ड्रीम था फॉर्म भरने के टाइम पर, या जो मैंने लास्ट ईयर्स की स्टैटिस्टिक्स के अकॉर्डिंगली ओपनिंग रैंक और क्लोजिंग रैंक देखी थी, या एक जो मैंने मन में बना रखा था कि मेरे को इस कॉलेज में ये ब्रांच मिल जाए, कि मेरे को सपोज करो डीटीयू में इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाए, या एनएसयूटी में कंप्यूटर साइंस मिल जाए, या आईआईटी दिल्ली में ये मिल जाए, या किसी एनआईटी में ये मिल जाए, वो चीज मेरे को दिख गई है मॉक अलॉटमेंट में। तो मुझे आगे अब अपना मगज नहीं मारने का है, मेरे को क्या करना है, तुरंत इसको क्या करना है, फ्रीज कर देना है, लॉक कर देना है, ठीक है। तो अगर आपका कॉलेज भी आपको पसंद आ गया है, ब्रांच भी पसंद आ गई है, तो आप क्या करेंगे, फ्रीज कर देंगे, यानी ये बेस्ट पॉसिबल कंडीशन है, ठीक है। ये क्या है, बेस्ट पॉसिबल कंडीशन है। दूसरी बात है फ्लोट। फ्लोट वो है ना तो कॉलेज पसंद आया है और ना ब्रांच पसंद आई है, और अभी हम आगे के राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, चांस लेना चाहते हैं। तो मल्टीपल राउंड्स होते हैं काउंसलिंग के, आपको पता होंगे, ठीक है, वो भी मैं अभी आपको बता दूंगा कैसे है। तो हम अगले राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, अपग्रेडेशन की उम्मीद है, अपग्रेडेशन लगता है हो जाएगा, तो हम फ्लोट दबा देंगे, ठीक है। यानी हमें ना तो कॉलेज पसंद लिया है हमने अभी, ना हमने ब्रांच ली है, ठीक है। अब हमने क्या कर दिया, फ्लोट कर दिया। अब जब सॉफ्टवेयर रन रन करेगा तो हमें अगले राउंड पर पूरा फिर से जो हमारा चॉइसेस हैं वो रन करेंगी और जो बेस्ट पॉसिबल चॉइस है वो दिख जाएगी मॉक अलॉटमेंट में, ठीक है। ये हो गया फ्लोट। स्लाइड, स्लाइड का क्या मतलब है कि कॉलेज से तो हैप्पी हैं पर ब्रांच में मजा नहीं आ रहा है। कॉलेज से तो हैप्पी हैं पर ब्रांच में मजा नहीं आ रहा है कि एनआईटी त्रिची तो मिल गया पर अभी सिविल मिली है, अब लग रहा है शायद अगले राउंड में मैकेनिकल मिल जाए, इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाए, इलेक्ट्रिकल मिल जाए, कंप्यूटर साइंस मिल जाए। तो हमने क्या करा, स्लाइड पे दबा दिया। स्लाइड का मतलब हुआ कि कॉलेज तो वही रहेगा, उसमें ब्रांच अपग्रेड करेगी। अगला राउंड जब रन होगा काउंसलिंग का, तब क्या होगा, कॉलेज तो आपने पकड़ लिया, ब्रांच जो है वो रन होगी, ठीक है। या सपोज करो आपको आईआईटी खड़गपुर मिल गया, या या जो सेकंड जनरेशन आईआईटीज हैं उसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा वो रहता है कि आईआईटी गांधीनगर मिल गया, ठीक है, आईआईटी मंडी मिल गया, है ना। बट अभी हम सोच रहे हैं कि अगले राउंड में हमारे पास जो है ब्रांच इसमें बेटर हो जाए। तो कॉलेज पसंद है, ब्रांच पसंद नहीं है, क्या दबाएंगे, स्लाइड दबाएंगे। एक बार रिव्यू कर लेते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है, और मैं आपकी हेल्प भी करता रहूंगा जब तक ये काउंसलिंग चलेगी, कि कॉलेज और ब्रांच दोनों पसंद आई है, फ्रीज, ना कॉलेज पसंद आया ना ब्रांच पसंद आई, फ्लोट, नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कॉलेज पसंद आ गया, ब्रांच पसंद नहीं आई, स्लाइड। इजी तरीका समझने का, फ्रीज, फ्लोट, स्लाइड, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है पूरी काउंसलिंग के अंदर। सबसे ज्यादा गलतियां अगर कोई करता है और बाद तक अगर रिग्रेट करता है तो इसी पॉइंट पे रिग्रेट करता है, क्योंकि वो गलत उस समय पर डिसीजन ले लेता है और बाद में देखता है कि फिफ्थ राउंड में, सिक्स राउंड में उससे नीचे रैंक वालों को उससे बेटर ब्रांच मिल गई है, उससे बेटर कॉलेज मिल गया है, क्योंकि उन लोगों ने फ्रीज फ्लोट स्लाइड का सही इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो इसलिए मैं इस पर बहुत जोर दे रहा हूं, बार बार हर साल जोर देता हूं सारे बच्चों के साथ कि प्लीज इसको बहुत फोकस करके देखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं और अब आ जाते हैं किस कॉलेज को चूज करें, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात, आपका जो मन है आप उसको चूज करिए, डिस्क्लेमर है बहुत बड़ा, ठीक है, आपका जो मन हो उसको आप चूज करिए, हम सिर्फ आपकी चॉइस में आपकी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले भी सीधा लिख दिया है कि डिपेंड्स अपॉन द स्टूडेंट, ठीक है, choose, choose the college based on your personal preferences. Personal preferences कैसी हो सकती है? कुछ लोगों की ज्योग्राफिकल प्रेफरेंसेस होती हैं। मैंने बहुत बार देखा कि नॉर्थ के बच्चे आईआईटी चेन्नई जाना नहीं चाहते, कहते फूड अच्छा नहीं मिलता, साउथ के बच्चे नॉर्थ आना नहीं चाहते, टेम्परेचर का, क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, फैमिली कंडीशंस होती हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं जो आपकी पर्सनल होती हैं बिल्कुल, जिससे कोई भी काउंसलर, कोई भी गाइड, कोई भी मेंटोर आपको उसमें हेल्प नहीं कर पाएगा, बट हम एक बेस्ट गाइडेंस दे सकते हैं, ठीक है। तो आपकी पर्सनल चॉइस हो गई। नॉर्मली जो ट्रेंड, रिकमेंडेशन के ज्यादा बेटर वर्ड होगा कि जो ट्रेंड हमने देखा है या जो आपने भी देखा होगा, जो फॉलो किया जाता है, वो ट्रेंड क्या है? सबसे पहले लोग लेते हैं टॉप सेवन आईआईटीज में। अब आप पूछोगे टॉप सेवन आईआईटीज कौन से हैं, तो जनरेशन वन आईआईटी, जनरेशन वन आईआईटी कौन कौन से होते हैं, सबको ध्यान है, पुराने वाले है ना। जेन वन आईआईटीज कौन से हैं? पुराने वाले आईआईटी। जनरेशन वन आईआईटी कौन से होते हैं? कानपुर, दिल्ली, मुंबई या बॉम्बे जिसको कहते हैं, खड़गपुर, गुवाहाटी, ठीक है, रुड़की, बीएचयू, है ना, ये तो फर्स्ट जनरेशन आईआईटी होते हैं। अब इसमें दो आईआईटी आप आज की डेट में और लोग जोड़ देते हैं, वो आईआईटी हैदराबाद जो अच्छा है और आईआईटी इंदौर, तो इसको थोड़ा सा बेटर माना जा रहा है जनरेशन टू आईआईटीज में। बाकी सारे आईआईटीज भी अच्छे हैं, नॉर्मल ट्रेंड फिलिंग यही होती है, ठीक है। फिर <clears throat> ट्रिपल आईटी हैदराबाद और ट्रिपल आईटी बैंगलोर, ठीक है, ये ट्रेंड अगर आप देखेंगे लास्ट के कुछ ईयर्स में तो आपको दिखेगा कि ट्रिपल आईटी हैदराबाद तो कई केसेस में या बहुत केसेस में आईआईटी मुंबई कंप्यूटर साइंस को कॉम्पीट कर देता है, है ना, इतना अच्छा इसका परफॉर्मेंस है। इंडस्ट्री ड्रिवन सिलेबस है ट्रिपल आईटी का, आप सब लोग जानते होंगे। तो ट्रिपल आईटी हैदराबाद स्पेसिफिकली काफी इंडस्ट्री ड्रिवन है, सिलेबस है और आईआईटी बॉम्बे को टक्कर देता है कंप्यूटर साइंस के अंदर। ऐसे ही ट्रिपल आईटी बैंगलोर है। उसके बाद फिर हमारे नॉर्मली बच्चे लेते हैं टॉप थ्री एनआईटीज, किसको चूज करते हैं? सीएससी को, यानी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग को। टॉप थ्री एनआईटीज आप पूछोगे तो आपको रैंकिंग के हिसाब से पता ही होगा कि तिरुचि, वारंगल और कैलिकट, है ना, तो यही हैं जो नॉर्मली बच्चे चूज करते हैं। आपकी चॉइस डिफर कर सकती है, मैं फिर से डिस्क्लेमर बोल रहा हूं, आपकी चॉइस है, हम सिर्फ एक ट्रेंड बता रहा हूं कि ट्रेंड बच्चे क्या फॉलो करते हैं, ठीक है। एक एडवाइस दे रहा हूं, ठीक है, फॉलो करना या ना करना आपकी इच्छा है।
कि अगर बहुत अच्छा कॉलेज मिल रहा है, अच्छा कॉलेज मिल रहा है और लोअर कैटेगरी की ब्रांच है तो थोड़ा सा प्लीज उसको अवॉइड कर दीजिए, ठीक है। जो आउटडेटेड हो चुकी है जैसे पेंट टेक्नोलॉजी, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, काफ़ी हद तक टेक्सटाइल, ठीक है, और भी एक दो ब्रांचेज हैं जो थोड़ी सी ऑब्सलीट हो रही हैं, ठीक है, तो उनको आप सिर्फ कॉलेज के नाम पे मत लीजिए। थोड़ा सा फाइनली फिर प्रेशर आ जाता है जब पीपीओ का टाइम आता है या एक्चुअली प्लेसमेंट्स का टाइम आता है, तब उन ब्रांच को थोड़ा सा चैलेंज आता है। ये ऐसा बच्चे ही फीडबैक हमें देते हैं, जो जो पढ़ाए हुए बच्चे कॉलेज में जाते हैं वही फिर मिलने आते हैं, तो वो जो फीडबैक देते हैं उसी के बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा मेरा ये रहेगा कि <clears throat> लोअर ब्रांचेस को थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिए। आपको मनपसंद सब कुछ मिल जाए फिर आप लॉक करिए, आप तक है। मैं इस वीडियो के साथ एक गूगल फॉर्म शेयर कर रहा हूं, ठीक है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। आप अपने क्वेश्चंस कल तक इसके अंदर डाल दें और हम इसको फिर जल्दी एक वीडियो बना के आपके जो मोस्ट रेलेवेंट क्वेश्चंस होंगे कंफ्यूजन अबाउट काउंसलिंग के, कॉलेज ब्रांच इस टाइप के, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में आंसर करूंगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात होगी कि किस कॉलेज को कैसे आपको चूज करना है। फिर देखिए छह राउंड तक काउंसलिंग के होते हैं जो कैलेंडर है, घबराना नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लास्ट ईयर ट्रेंड्स को देखते रहिए, 22 के और 23 के ट्रेंड्स को देखिए, 2022-2023 के ट्रेंड्स को देखिए और घबराइए मत। फर्स्ट फर्स्ट राउंड में फर्स्ट राउंड में कट ऑफ बहुत ऊपर जाती है, फिर हल्के हल्के करके क्या होता है, कट ऑफ गिरनी शुरू होती है, लास्ट के राउंड में बहुत ड्रास्टिकली गिरती है। आप पूछोगे ऐसा क्यों होता है, ठीक है, इसका एक बहुत बड़ा रीजन क्या है, मल्टीपल कॉलेजेस में एडमिशन चल रहे हैं साइमल्टेनियसली, ठीक है, आईआईटीज में भी हो रहे हैं, ट्रिपल आईटीज में भी, मतलब इसमें भी हो रहे हैं, ठीक है, फिर बिटसैट के भी हैं, बिटसैट में भी आप जानते हो बच्चे बहुत अमेजिंगली एडमिशन लेते हैं, स्टेट के अपने एंट्रेंसेज होते हैं, कुछ बच्चे मल्टीपल जगह पर, अब एक बच्चे का जेईई मेन में भी रैंक अच्छा है, एडवांस में भी अच्छा है, तो ऑब्वियसली वो कॉलेज तो एक ही लेगा, बिटसैट में भी है तो कॉलेज तो एक ही लेगा, उसके अपने स्टेट में भी है कॉलेज एक ही लेगा, तो ऐसे मल्टीपल होते हैं, तो इसलिए बात की जो राउंड्स हो रहे होते हैं उसके अंदर चांसेस ब्राइट होते जाते हैं, ठीक है। तो कट ऑफ डिक्रीज करेगी हर राउंड के साथ, ठीक है। पहले राउंड जो होते हैं 3 से 4 राउंड, उसमें थोड़ी थोड़ी कट ऑफ गिरती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए पहली बार कट ऑफ एक्स गई तो दूसरे में x minus ten, x minus fifteen, x minus twenty तक जाएगी। लेकिन जो लास्ट के तीन, दो तीन राउंड जो होंगे उसमें ड्रास्टिकली ड्रास्टिक चेंज जो दिखता है वो लास्ट के 2 राउंड में दिखता है। इसलिए आपको जब तक आ, मतलब एक बैलेंस बनाना पड़ेगा अपने अंदर कि उस बैलेंस को आप देखते रहें कि कब तक आपके मनचाही ब्रांच आपको मिल पा रही है, आप सेटिस्फाई हो जा रहे हैं कॉलेज ब्रांच के कॉम्बो से, वहां पे जाके आप फ्रीज कर दीजिए, लॉक कर दीजिए और प्रोसीजर को आगे फॉलो करिए। तो पहले 2-3 राउंड में क्या होगा, हल्के हल्के कट ऑफ गिरेगी, लास्ट के 2 राउंड में या 3 राउंड में ड्रास्टिक कट ऑफ जो है वो गिरती है, ठीक है। ये ट्रेंड जो है पिछले सालों का है, ठीक है।
तो बस आपका ये सारा चीज़ हो गई। एक बार फीस देख लीजिए जो दी हुई है, चालीस हज़ार रुपये डिपॉजिट करने हैं अगर आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस में हैं, बीस हज़ार रुपये डिपॉजिट करने हैं अगर आप एस सी एस टी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में है। ये शायद वैसे आपको पता है, और जैसे जो सा आपके फाइनल जब अलॉटमेंट हो जाता है तो वो आपके पास ईमेल और नोटिफिकेशन इसका आ जाता है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि ये जो प्रोसेस है JoSAA Counselling का, एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में मैंने आपके सामने क्लियर करने किया है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अंदर कि फ्रीज, फ्लोट, स्लाइड का कॉन्सेप्ट आपको समझाने की कोशिश करी है, किस तरीके से प्रोसीजर आपको काउंसलिंग में लेना है, क्या थोड़े से डूज और डोंट्स हैं उस पर ध्यान दिया है, और एक जो ट्रेंड चॉइस फिलिंग है उसको बताया है। वैसे चॉइस फिलिंग कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंडेंट होती है, इसका किसी से कोई और मतलब नहीं है। ठीक है, तो ये सारी बातों के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। और आपके पास अगर कोई भी क्वेश्चन आपके पास रहता है ऐसा जो आप चाहते हैं कि हम आंसर करें, तो इस डिस्क्रिप्शन के अंदर जो गूगल फॉर्म है उसको आप भर सकते हैं। मैं परसों या कल या परसों जो है एक दो दिन के अंदर आपके पास सामने उन क्वेश्चंस के आंसर का एक वीडियो लेकर आऊँगा जो आपकी हेल्प करेगा। तो फर्स्ट मॉक अलॉटमेंट सैटरडे और मंडे है, तो उसके में आपकी प्रॉब्लम्स जो हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। Wish you all the best for your college admission. Good bye from PW.